Hello everyone, this side is Ayushi Maurya और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है study I Q YouTube platform पे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, रिसेंटली हमने एक complete CSAT सीरीज शुरू किया है जिसके अंतर्गत हम आपको पूरा मैथमेटिक्स और पूरा रीजनिंग कंप्लीट कराएंगे। चाहे आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या आप अदर स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो, जिन भी एग्जाम्स में CSAT आता है उन सभी एग्जाम्स के लिए ये सीरीज़ बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। ठीक है, तो सबसे पहला जो सब्जेक्ट हमने यहाँ पे लिया था वो था मैथमेटिक्स। प्रीवियस क्लास में हमने number system को पिक किया था जिसमें हमने number system का पार्ट वन किया था। ओके, उस पार्ट वन में हमने आपको बताया था कि क्या-क्या नंबर्स होते हैं, कितने कैटेगराइज मतलब कितने फॉर्म में वो कैटेगराइज किए जाते हैं, उन कैटेगरीज पर बेस्ड पेपर में कैसा फैक्चुअल डेटा के फॉर्म में क्वेश्चन आता है। इसके अलावा सेकंड थिंग जो हमने वहाँ पे पढ़ा था which is divisibility rule. ठीक है, डिविजिबिलिटी रूल पे बेस्ड किस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं पेपर में। ओके, आपको कोई भी बड़े से बड़ा नंबर दे दिया जाएगा और उसमें आपको बोलेगा कि बताइए ये किन, चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे और उसमें बोलेगा ये इनमें से किससे विभाजित है पूरी तरीके से। ठीक, तो वो आपको तभी बनेगा जब आपको डिविजिबिलिटी रूल पता होंगे। ओके, तो प्रीवियस क्लास अगर आप देखेंगे तो हमने वहाँ पे पूरे डिविजिबिलिटी रूल आपको कराए हैं विद एग्जाम्पल और नंबर्स के बारे में पढ़ाया है। ठीक है, आज की इस क्लास में ये हमारा number system का पार्ट टू होगा जिसमें हम बेसिकली क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम पढ़ेंगे इसमें यूनिट डिजिट को फाइंड आउट करना। ठीक, यूनिट डिजिट पे बेस्ड भी काफ़ी क्वेश्चंस पेपर में देखने को मिलते हैं। कितनी भी बड़ी से बड़ी इक्वेशन दे दी जाती है आपको, उसकी कितनी भी पावर्स क्यों ना हो, ठीक है, और आपको उसमें कहेगा कि बताइए इसका यूनिट डिजिट क्या होगा। ठीक है, तो इसमें आप कैसे उसको सॉल्व करेंगे। अब वहाँ पे आप ऐसा तो करेंगे नहीं कि जितनी पावर दी है उतने टाइम्स उसका मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं फिर फाइंड आउट कर रहे हैं कि हाँ भाई इसका यूनिट डिजिट ये होगा, है ना, ऐसा तो आप करोगे नहीं। तो उसके ना कुछ रूल्स होते हैं। ठीक है, अगर आपको वो रूल्स पता होंगे तब आप डेफिनेटली बहुत ही लेस टाइम पे कितनी भी बड़ी इक्वेशन क्यों ना हो, उसकी कितनी भी पावर क्यों ना हो, आप उसको बहुत ही मिनिमम टाइम में कैलकुलेट कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पे आपको वन बाय वन रूल्स बताऊंगी कि आ, कोई भी रूल मतलब कोई भी नंबर है वो किस कैटेगरी में आ रहा है। अगर उस कैटेगरी पे बेस्ड पर्टिकुलर रूल्स होंगे आपके सामने और अगर आपके क्वेश्चन में वो नंबर उस कैटेगरी से बिलोंग करता है तब आपको वो रूल वहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है। ठीक है, आइए देखते हैं किस तरीके से इसमें क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि इकाई का अंक ज्ञात करना यानी कि यूनिट डिजिट को फाइंड आउट करना, तो इसको हम करते कैसे हैं। ठीक है, कोई भी नंबर आपको दे दिया जाए तो नंबर देने से पहले मतलब एग्जाम्पल कराने से पहले मैं आपको कुछ की रूल्स बता देती हूँ। उस रूल पे बेस्ड वो नंबर डेफिनेटली वहाँ पे लाई करेगा, फिर आप उसको वहाँ पे इजीली क्रैक कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ देखिए आप <clears throat> सबसे पहला है रूल नंबर वन, ठीक। इसमें क्या कह रहा है कि इफ द गिवन नंबर, जो भी संख्या आपको पेपर में दी हुई है उसकी जो यूनिट डिजिट होगी, ठीक है, इफ द गिवन नंबर और उसकी जो यूनिट डिजिट होगी अगर वो इन कैटेगरीज के अंतर्गत आती है, मतलब कितना भी बड़ा नंबर क्यों ना हो, अगर उसका यूनिट डिजिट 0, 1, 5 या 6 है, इनमें से कोई भी डिजिट है, तो उसकी पावर कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, कितना ही बड़ा मल्टीप्लिकेशन क्यों ना दे दिया हो वहाँ पे क्वेश्चन में, उस गिवन नंबर का अगर आपको इकाई का अंक ज्ञात करने को कहेगा, ठीक है, तब क्या कंडीशन होगी कि अगर वो इस कैटेगरी से बिलोंग करता है, 0, 1, 5, 6 है, तो that given numbers unit digit will be same. मतलब <clears throat> कितना भी बड़ा नंबर क्यों ना दिया हो, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको यहाँ पे नंबर दे दिया 7327, ठीक, ये नंबर दे दिया और इसकी पावर दे दी आपको 1000, ठीक है। अब आप वहाँ पे 7327 का 1000 टाइम्स मल्टीप्लाई करने तो बैठोगे नहीं, है ना, तो इसका ना कुछ ना कुछ तरीका होता है इसको कैलकुलेट करने का। तो आप ये देख पा रहे होंगे 0 1 5 6 इनमें से नहीं है। आप यूनिट डिजिट देखो 7, क्या 7 यहाँ पे दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा, मतलब ये इस कैटेगरी में नहीं है, तो इस पर्टिकुलर नंबर पे ये रूल इम्प्लीमेंट नहीं किया जाएगा, ठीक है। अगर आप हमें आपको एग्जाम्पल दें तो आप यहाँ पे देखिए 125675 ये कोई नंबर है, ठीक है, 1,25,675 की पावर दी गई है आपको 157 और इसमें कह रहा है कि इसमें इकाई का अंक फाइंड आउट करो या यूनिट डिजिट ज्ञात करो, ठीक है। तब आप देखेंगे कि इसका जो यूनिट डिजिट है ना 5 है, ठीक, तो 5 को पिक कर लिया हमने। अब हमने देखा कि हमारा रूल नंबर 1 क्या कह रहा था। रूल नंबर 1 कह रहा था कि अगर गिवन नंबर का यूनिट डिजिट 0 1 5 6 में से कुछ भी हो, ठीक, जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे यूनिट डिजिट क्या है, 5 है, 5 आपका यूनिट डिजिट है, किसका, गिवन नंबर का, ठीक है, और हमको इस पूरे नंबर का यूनिट डिजिट निकालना है, तो क्या करोगे, अब आप देखोगे कि हमने 5 को पिक किया और देखा कि भाई 5 तो फर्स्ट नंबर रूल्स, रूल नंबर 1 से बिलोंग करता है, तो अगर कोई भी संख्या जो पेपर में आपको दी गई है अगर उसका यूनिट डिजिट 0 1 5 6 में से है तो उस नंबर की पावर कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, उसका यूनिट डिजिट क्या होगा, वही होगा, विल बी सेम, ठीक। आप चाहो तो प्रैक्टिकली इसको कैलकुलेट करके देख लेना, इसकी पावर 157 आप निकाल के देख लेना, आपका आंसर का जो यूनिट डिजिट होगा ना वो 5 ही आएगा, ठीक है। तो ये पहला पहला रूल आपको यहाँ पे क्लियर दिख रहा होगा कि अगर आपका गिवन नंबर की कैटेगरी इनमें से है लास्ट डिजिट वाली, तो उसका यूनिट डिजिट वही नंबर हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> अब देखो नेक्स्ट रूल नंबर 2, अगर आपका गिवन नंबर का यूनिट डिजिट 2 3 7 8 इनमें से कोई भी है, कोई भी अंक अगर आपको उस गिवन नंबर के आखिरी अंक में देखने को मिलता है और उसकी पावर कितनी भी बड़ी क्यों ना हो और आपसे बोले कि उसका यूनिट डिजिट बताओ कितना होगा, तो क्या करोगे? उस गिवन नंबर की जो पावर होगी ना उसको आप चार से भाग दोगे, ठीक, चार से डिवाइड करोगे। अब जब आप डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर आएगा। अब रिमाइंडर भी ना दो कैटेगरी में आएगा, या तो कुछ समथिंग शेष बचेगा या फिर रिमाइंडर जीरो बचेगा, ठीक है। तो अगर कुछ शेष बचता है तो मैंने यहाँ पे आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए नॉर्मल शब्दों में लिख दिया है कि जो शेष बच रहा हो उसे ही लास्ट अंक की पावर बना देनी है, ठीक है। कैसे बनाएंगे अभी प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगी, ठीक। दूसरा, अगर उस रिमाइंडर अगर उस रिमाइंडर की वैल्यू ज़ीरो है तो पावर आपको चार लेना है, ठीक है। ये सेकंड रूल है कि अगर कोई भी आपका गिवन नंबर उसके यूनिट डिजिट 2 3 7 8 में से है और उसकी पावर कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, आपको उसका यूनिट डिजिट निकालना हो तो आप उस पावर को चार से भाग देंगे, पहला स्टेप, ठीक है। ये आपका स्टेप नंबर वन है। आप उसकी पावर को चार से भाग देंगे, फिर जो भी रिमाइंडर आएगा वो चेक करेंगे। अगर कुछ रिमाइंडर में one two three X Y Z कुछ वैल्यू बच रही है तो वही वैल्यू उन यूनिट डिजिट की पावर बन जाएगी, ठीक। और अगर ज़ीरो शेष आएगा तो पावर चार लेनी है, ठीक है। कैसे, देखिए यहाँ पे <clears throat> सपोज 2137 ये एक नंबर है जो आपको दिया गया और इसमें बोले इसकी पावर ना 753 है। अब बताओ कि 2137 को आप 753 टाइम्स कैलकुलेट करने बैठोगे क्या पेपर में? नहीं ना। तो यहाँ पे किस तरीके से हमको सॉल्व करना है, आपको बोल रहे हैं यहाँ पे इसका इकाई का अंक बताओ क्या होगा। तो सबसे पहले हमने देखा कि इसका आखिरी अंक क्या है, सेवन है। और हमारा सेकेंड रूल क्या कह रहा है, रूल नंबर सेकेंड भी क्या कह रहा है कि टू थ्री सेवन एट इनमें से कोई भी अगर आखिरी अंक है तो हमको पावर को चार से डिवाइड करना है। तो हमने देखा कि हाँ 2137 में सेवन में हमारा ये वाली कैटेगरी से बिलोंग कर रहा है, मतलब ये वाला रूल लगेगा। तो क्या करोगे, सेवन को पिक कर लो, ठीक। सेवन को पिक किया और उसकी जो पावर है ना, पूरी पावर उसको ले लो, ठीक है। फिर उसमें आप चार से डिवाइड कर दो, तो आप डिवाइड करके देख लो, सेवन फिफ्टी थ्री है, इसको आप चार से डिवाइड करोगे तो फोर वन ज़ा फोर, यहाँ बचा थ्री, ये हो गया फाइव, <clears throat> फोर एट ज़ा थर्टी टू, ठीक है।
यहाँ बचा थ्री, यहाँ पे भी बच गया थ्री, ठीक है, और फोर एट ज़ा थर्टी टू। अब आपने देखा कि यहाँ पे जो रिमाइंडर है ना वो कितना आ रहा है, वन आ रहा है। और हमारा रूल क्या कहता है कि जो रिमाइंडर अगर समथिंग कोई ज़ीरो के अलावा कुछ भी रिमाइंडर आए, आपको उसी रिमाइंडर को उस अंक की घात यानी कि पावर बना देनी है, ठीक है। तो हमारा नंबर, हमने क्या नंबर पिक किया है, सेवन। इसकी पावर को हमने चार से भाग दे के देखा, शेषफल कितना आया हमारा, <clears throat> शेषफल आया हमारा वन, ठीक है। तो अब इस वन को क्या करोगे, इसी सेवन की पावर बना दोगे वन को। तो जब सेवन की पावर वन कैलकुलेट करोगे तो क्या आएगा, सेवन। तो इसमें जो हमको फाइंड आउट करना था ना, यही हमारा यूनिट डिजिट हो जाएगा, ठीक है। क्यों हो जाएगा, क्योंकि हमारा ये सेकेंड नंबर रूल टू से बिलोंग करता है, जिसमें ये कहा गया था अगर ये कैटेगरी से कोई नंबर आता है आखिरी में, उसकी पावर कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, उसमें सिंपली उसकी पावर को आप चार से डिवाइड करो, कुछ शेषफल आ रहा है तो उसी अंक की पावर उस शेषफल को बना दो, ठीक। अगर शेषफल ज़ीरो आ रहा होता तो पावर हम चार लेते, हमने यहाँ पे आपको मेंशन किया, अगर शेषफल ज़ीरो होता तो पावर चार लेते, अगर कुछ शेषफल बच रहा है तो जो बच रहा है वही पावर बन जाएगा, ठीक। तो ये आपको आपको समझ में आ गया होगा। <clears throat> एक और एग्जाम्पल रखा है आपको समझाने के लिए, जैसे है four thirty two, four thirty two की पावर आपको गिवन है चार सौ बारह, ठीक है। ये पेपर में आपको दिया हुआ है और बोल रहा है बताओ इसमें इकाई का अंक क्या होगा, ठीक। इसी तरीके से क्वेश्चन आएंगे, या तो सिंगल सिंगल संख्या के फॉर्म में आएंगे जैसे यहाँ दिख रहे हैं, नहीं तो आगे और बताऊंगी किस तरीके से पूछा जाता है। अब इसमें क्या करोगे, लास्ट का अंक ले लोगे टू, ठीक। क्यों लिया हमने, क्योंकि ये टू थ्री सेवन एट वाले रूल से बिलोंग कर रहा था। ये देखो टू थ्री सेवन एट वाले रूल से बिलोंग कर रहा था, तो जब भी इक्वेशन हमारी टू थ्री सेवन एट वाले से बिलोंग करेगी तो हम क्या करेंगे, इसकी जो पावर होगी ना उसको हम भाग देंगे चार से, ठीक है। तो आप सिंपली भाग दे दो, चार सौ बारह है, इसको चार से भाग दे दो, फोर वन ज़ा फोर, ये कट गया, ये वन आया <clears throat> ज़ीरो, तो ये हो जाएगा टू, नीचे आ गया टू और ये हो जाएगा थ्री, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। तो आपने देखा कि रिमाइंडर कुछ भी नहीं आया है, रिमाइंडर क्या आया हमारा ज़ीरो। तो जब ऐसी कंडीशन हो जाए कि रिमाइंडर हमारा ज़ीरो हो, तब हमने बताया था आपको अगर रिमाइंडर ज़ीरो आए तो पावर कितनी ले लेना है, चार। तो सिंपली आप क्या कर दोगे, ये टू तो हमारा चल ही रहा था, इसकी पावर आप कितनी ले लोगे? चार। क्यों? क्योंकि जो रिमाइंडर है इसको सॉल्व करने पे रिमाइंडर क्या आ रहा है? ज़ीरो, मतलब शेषफल क्या आ रहा है? ज़ीरो। तो अगर शेषफल ज़ीरो आए तो पावर कितनी लेना है? चार। तो जब आप चार ले लोगे तो अब आप इजीली कर लोगे, two into two into two into two, two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, और सिक्सटीन यूनिट डिजिट क्या आ गया? सिक्स। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? सिक्स। ठीक है, तो हमने आपको दोनों तरीके के एग्जाम्पल बता दिए कि अगर रिमाइंडर ज़ीरो बचे तब क्या करना है, अगर कुछ समथिंग शेष बचे तब क्या करना है। ठीक है, <clears throat> next है, अगर आपका गिवन नंबर, तीसरा रूल है ये, अगर आपका गिवन नंबर का लास्ट डिजिट फोर है, ठीक है, और उसमें कोई भी पावर कितनी भी बड़ी दी गई हो, पावर में आपको सिर्फ दो चीज़ें ध्यान रखनी है, इवन और ऑड। आपको ये देखना है कि वो पावर इवन है या ऑड है। अगर वो पावर इवन है, ठीक है, तो उसका यूनिट डिजिट क्या निकल के आएगा? सिक्स। और अगर वो पावर ऑड है तो उसका यूनिट डिजिट क्या निकल के आएगा? फोर। ठीक है, अब ये कैसे निकल के आएगा प्रैक्टिकली आप देखिए। फॉर एग्जाम्पल आपके पास कोई नंबर है 584, 584 की पावर टू है, ठीक है। अभी तो मैंने यहाँ फिर भी छोटा नंबर लिया, पेपर में और बड़े नंबर आएंगे, लेकिन जस्ट because मैं यहाँ पे आपको रूल समझा रही हूँ कि रूल कैसे इसमें इंप्लीमेंट हो रहा है, इसीलिए मैंने ये नंबर्स लिए हैं ताकि आपको यहाँ पे ईजी टू अंडरस्टैंडेबल हो। ओके, now अब आप देखिए कि 584 है, हमने देखा कि हमारा रूल नंबर थ्री कहता है कि अगर कोई गिवन नंबर का लास्ट डिजिट फोर है तो देख लो ये आपका गिवन नंबर है, ठीक है, इसमें आपको बोल रहे हैं इकाई का अंक ज्ञात करो, ठीक है, इकाई का अंक निकालना है। तो गिवन नंबर क्या है आपका 584, इसकी पावर दी गई है टू। अब टू दी है तो फिर भी क्या करोगे, दो बार गुणा करके देख लोगे, लेकिन टाइम तो बचाना है ना पेपर में, एक ही क्वेश्चन में सारा टाइम तो देना नहीं है आपको। तो इस समय को बचाने के लिए आपके लिए रूल्स होते हैं। हमने देखा कि लास्ट में फोर है, ठीक है, अब फोर है अगर किसी नंबर के लास्ट में, तो रूल क्या कहता है कि सीधे पावर पे पहुंच जाओ। पावर कितनी है, पावर कितनी है हमारी टू, और टू कैसे पावर है हमारी, इवन पावर है, है ना, टू हमारी इवन पावर that is समघात है, ठीक है। तो जब भी फोर वाला रूल होता है उसकी अगर इवन पावर हो तो यूनिट डिजिट सिक्स आता है। तो फोर की पावर टू अगर आप कर भी दोगे ना तो आपका यूनिट डिजिट क्या आएगा, सिक्स आएगा। नंबर छोटा है तो आप इजीली कैलकुलेट करके देख भी पाएंगे प्रैक्टिकली, ठीक। फोर इंटू जब फोर करोगे तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन होता है और सिक्स लास्ट में क्या है, यूनिट डिजिट।
ठीक है, तो इस तरीके से हमको करना है कि अगर लास्ट में फोर है तो सीधे पार में पहुंच जाओ, पार पॉजिटिव, पार इवन है कि ऑड है, इवन है तो यूनिट डिजिट सिक्स आएगा। डायरेक्ट ही आपको याद रखना है, कैलकुलेट नहीं करना है वहां पे बैठ के, ठीक है। नाउ सेम क्वेश्चन है, मैंने पार यहाँ पे ऑड रखी है, ठीक, समझाने के लिए। अब देखो यहाँ पे भी लास्ट में फोर है तो ये फोर पिक कर लो, उसकी पावर देखो ये थ्री है, थ्री कैसी पावर है, थ्री ऑड पावर है, है ना, ऑड पावर है मतलब विषम घात है, ठीक है। तो जब भी हमारी आ, संख्या चार में एंड हो, चार में, और उसकी पावर ऑड हो मतलब विषम हो, ठीक, और यूनिट डिजिट फाइंड करने को बोले तो क्या करोगे, सिंपल वहां पे ये याद रखना है कि अगर ऑड पावर होती है तो यूनिट डिजिट हमारा क्या होगा, फोर होगा, ठीक। करके देख लो, फोर का अगर आप थ्री टाइम्स इंटू भी करके देख लोगे ना तो भी आपका यूनिट डिजिट क्या आएगा, टू सॉरी फोर आएगा, <clears throat> ठीक है, फोर आएगा। करके देख लो, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटी फोर, लास्ट में फोर आ रहा है, ठीक है। तो फोर वाला रूल भी क्लियर हो गया कि अगर कोई भी नंबर हो उसका लास्ट डिजिट फोर हो, कितनी भी बड़ी पावर क्यों ना दी गई हो, सीधे पार पे नजर डालना है, इवन है कि ऑड है, इवन है तो क्या आएगा यूनिट डिजिट, डायरेक्ट याद रखना है सिक्स आएगा, ऑड है तो यूनिट डिजिट फोर आएगा, ठीक, कैलकुलेट नहीं करना है वहां पे, ये याद रखना है। सिमिलरली नाइन का रूल होता है, जैसे अभी हमने फोर का रूल पढ़ा वैसे ही नाइन का रूल होता है कि कितने भी बड़ा नंबर क्यों ना दिया गया हो, उसकी कितनी भी बड़ी पावर क्यों ना दी गई हो, आपको उसमें क्या चीज़ ध्यान रखनी है, <clears throat> आपको देखना है कि अगर वो नंबर नौ पे एंड हो रहा है, ठीक है, अगर वो नंबर नौ पे एंड हो रहा है मतलब उसका ये जो लास्ट डिजिट है ना वो नौ है, है ना, तो जैसे ही हमको नौ या चार मिले सीधे पार्स में पहुंच जाना है। तो देखो पार्स में पहुंच गए, अगेन जैसे फोर में हम कर रहे थे, फोर था तो भी इवन ऑड वाली पार देख रहे थे, वैसे ही नाइन में पार है तो इवन ऑड देखो। अगर इवन पार है मतलब अगर हमारी जो घात है वो समघात है तो उसका यूनिट डिजिट वन आएगा, ये याद रखना है आपको दिमाग में सीधे, ठीक है, कैलकुलेट नहीं करना है। <clears throat> और अगर उसकी पावर ऑड है तो यूनिट डिजिट क्या आएगा, नाइन आएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देखिए दो एग्जाम्पल हैं, दोनों ही सेम है, लेकिन मैंने पार अलग अलग रखी है, एक इवन एक ऑड, आपको समझाने के लिए, ठीक है। हमने देखा कि कितना भी बड़ा नंबर दिया है, अगर उसका आखिरी अंक नाइन है या फोर है तब ये कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है इवन ऑड वाला। हमने देखा नाइन है और नाइन की पावर कितनी है, थ्री है, और थ्री अपने आप में क्या है, ऑड संख्या है, मतलब विषम पार है ये, है ना। और तो जब भी विषम पार होती है तो हमारा यूनिट डिजिट क्या आएगा, यूनिट डिजिट अगर आपको निकालने को बोलेगा तो विषम पार में यूनिट डिजिट क्या आएगा, नाइन ही आएगा। ये देखिए विषम पार होगी तो यूनिट डिजिट नाइन आएगा, ऑड मीन्स विषम, ठीक है। करके भी देख सकते हो आप, अगर आप ये आपका आंसर तो हो गई by the help of rule. अगर किसी को डाउट है तो नौ की पावर तीन को सॉल्व कर ले, नौ बार, तीन बार, नौ इंटू नौ इंटू नौ, तो जब आप इसको सॉल्व करोगे <clears throat> तो भी आपके यूनिट डिजिट क्या आएगा, नाइन ही आएगा, ठीक है। नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन और एट्टी वन नाइन ज़ा सेवन ट्वेंटी नाइन होता है। <clears throat> ये हो गया सेवन ट्वेंटी नाइन और लास्ट में क्या आ रहा है, नाइन, और हमने डायरेक्टली निकाल लिया इवन ऑड पार देख के, ठीक है। तो ये ये वाला जो टाइम है ना ये बचेगा आपका पेपर में अगर आपको रूल्स याद होंगे तो। ओके, नाउ सेम क्वेश्चन, पार कैसी है, सम है, मतलब इवन, ठीक। तो जब इवन पार होती है तो क्या होता है, हमारा जो यूनिट डिजिट होता है ना, यूनिट डिजिट अगर आपको ज्ञात करने को तब बोले पेपर में तो डायरेक्ट बिना सोचे समझे आपको क्या लगाना है, वन। यूनिट डिजिट क्या होगा, वन। ये देखो अगर इवन पार है तो यूनिट डिजिट वन होगा, कितनी भी बड़ी पार क्यों ना दी गई हो। यहाँ पे अभी छोटी पार मैंने रखा है ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। <clears throat> नाउ कुछ क्वेश्चंस हैं कि किस तरीके से पेपर में अब पूछे जाते हैं, तो वही हम यहाँ पे एक नज़र डाल लेते हैं। इस तरीके से क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलते हैं कि यहाँ पे एक नंबर है five thousand six twenty seven की पावर one fifty three into six seventy one की पावर सेवेंटी टू। अब बोल रहा है कि इसमें बताओ इकाई का अंक क्या होगा। अब ये जो क्वेश्चन है इतना बड़ा है, है ना, अब 153 टाइम्स थोड़ी ना आप वहाँ पे सॉल्व करोगे इसको, और इसको आप 72 टाइम्स थोड़ी सॉल्व करोगे। तो इनको सॉल्व करने का तरीका है वही जो रूल्स मैंने आपको बताए। अब आप देखेंगे कि इसका आखिरी अंक क्या है, सेवन, ठीक है, और इसका आखिरी अंक क्या है, वन। हम पूरा पूरा सॉल्व नहीं करेंगे, यूनिट डिजिट निकालना है तो यूनिट डिजिट के वैल्यूज को पिक करके सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब देखो सेवन ले लिया, अब हमने देखा कि ये जो सेवन है ना ये हमारे टू थ्री सेवन एट वाले रूल में से बिलोंग करता है। हमने आपको रूल बताया था, अगर आपका अंक, अगर आपका नंबर इन अंक में एंड हो तब क्या करना है, है ना। तो तब हम क्या करते हैं, जो भी पार होती है, जो भी आपकी घात होती है उसको आप चार से भाग देते हैं, ठीक है। शेषफल अगर कुछ बच रहा है तो वही उस अंक की पार बन जाएगा, और अगर शेषफल नहीं बच रहा है, जीरो है, तो उस अंक की पार फोर हो जाएगी, ठीक है। अब आप देख लो इसकी पार क्या है, वन फिफ्टी थ्री, तो आप वन फिफ्टी थ्री को फोर से भाग दे दो, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, <clears throat> यहाँ पे आ गया तीन, फोर एट ज़ा थर्टी टू, बचा वन। तो जो वन शेष बचा है ये आपका क्या है, रिमाइंडर, ठीक है। तो ये जो हमने नंबर पिक किया था इसकी पावर वही बन जाएगा जो हमारा रिमाइंडर बच रहा है, ठीक है। इनटू वन की पावर सेवेंटी टू। अब ये आप बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे कि वन की पावर कितनी भी कर लो उसका यूनिट डिजिट वन ही आएगा, तो यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत है नहीं। तो जब आप इन दोनों को देखोगे, दोनों के बीच में मल्टीप्लाई है, तो सेवन इंटू वन क्या हो जाएगा, सेवन। तो इस पूरे वैल्यू की यूनिट डिजिट क्या हो जाएगी, सेवन। <clears throat> ठीक, इस तरीके से हमें सॉल्व करना है। इसी टाइप के क्वेश्चन आपको यूनिट डिजिट पे बेस्ड देखने को मिलेंगे, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे है seven to the power ninety five minus three to the power fifty eight. अब इसमें बोल रहे बताओ यूनिट डिजिट क्या होगा, मतलब इकाई का अंक ज्ञात करो, ठीक है। इकाई का अंक बताओ भाई क्या होगा इसमें। तो अगेन वही चीज कि हम सेवन का इंटू नाइन्टी फाइव टाइम्स नहीं करेंगे, थ्री का इंटू फिफ्टी एट टाइम्स नहीं करेंगे, ठीक है। इसमें से अब यहाँ पे तो ऑलरेडी सिंगल सिंगल डिजिट है ना, तो आपने देख लिया सेवन, ठीक। अब फिर से ये टू थ्री सेवन एट वाले रूल में से है, है ना। तो जब भी टू थ्री सेवन एट वाला रूल आता है तो हम क्या करते हैं, जो हमारी पार होती है उसको हम चार से डिवाइड करते हैं, ठीक है। जो रिमाइंडर आएगा वही उसकी पार बन जाएगी, ठीक। अगर रिमाइंडर ज़ीरो होगा तो पार क्या बन जाएगी, फोर बन जाएगी, ठीक। ये हम आपको बता चुके हैं, ठीक है। तो अब आप देखो सेवन की पार क्या है, नाइन्टी फाइव, तो आप नाइन्टी फाइव को ना चार से भाग दे दो, ठीक। जब आप नाइन्टी फाइव को चार से भाग दोगे तो कितना बचेगा आप ये चेक कर लो, जो बच रहा है वही उसकी क्या बन जाएगी, घात बन जाएगी। नाइन्टी फाइव और ये फोर, फोर टू ज़ा एट, बचा कितना वन, यहाँ आ गया फाइव, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, बचा कितना थ्री। तो अब ये जो थ्री शेषफल आया है ना, यही शेषफल हमारी सात की पार बन जाएगी, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा सेवन टू दी पावर, ये रिमाइंडर यहाँ पे आ जाएगा, इसकी घात बन जाएगा, ठीक। अब देखो इक्वेशन में माइनस है तो माइनस लगा दो। नाउ थ्री को देखो, थ्री भी हमारा उसी रूल से बिलोंग कर रहा है टू थ्री सेवन एट वाले में से। टू थ्री सेवन एट वाली टर्म्स में थ्री लाई करता है, सेम वही रूल कि थ्री को भी क्या कर दो, इसकी पावर को चार से डिवाइड कर दो, ठीक है। जो बचेगा वो उसका शेषफल बन जाएगा। तो आप यहाँ पे देख लो फिफ्टी एट को जब आप फोर से डिवाइड करोगे <clears throat> ठीक है, तो फोर वन ज़ा फोर, बचा कितना एट, और यहाँ कितना बचा फोर टू, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, यहाँ पे बचा रिमाइंडर हमारा टू। ठीक है, तो थ्री की पावर क्या हो जाएगी टू। समझ में आ रहा है हम किस तरीके से कर रहे हैं? यूनिट यूनिट डिजिट लेके उसमें उसकी पावर को भाग दे के जो भी शेषफल बच रहा है उसको हम यहाँ पे लिखते जा रहे हैं। ठीक है, अब देखो ये जो बचा, अब इसको तो आप कैलकुलेट कर ही सकते हो ना, सेवन का क्यूब कितना होता है थ्री फोर्टी थ्री। ठीक है, और <clears throat> सेवन का क्यूब निकालने के लिए अब आप जिसको डायरेक्ट पता है तो ठीक, नहीं पता तो seven into seven into seven तीन बार कर लो, माइनस थ्री थ्री ज़ा इसको तीन बार कर लो, सॉरी दो बार। ठीक है, तो सेवन सेवन ज़ा हो गया फोर्टी नाइन और ये वाला सेवन, तो ये आ गया सिक्सटी थ्री और <clears throat> सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, है ना, twenty eight nine thirty one two three four, ठीक, थ्री फोर्टी थ्री। ठीक, सेवन का क्यूब क्या होता है थ्री फोर्टी थ्री और यहाँ पे थ्री का स्क्वायर नाइन, तो जब आप थ्री फोर्टी थ्री में से नाइन को सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना आएगा? अब आपको पूरा नहीं करना है, यूनिट यूनिट डिजिट करना है। ठीक है, तो यहाँ पे थ्री फोर्टी थ्री में से नाइन घटाने के लिए सिर्फ इतने को सॉल्व करना है, ठीक, यहाँ तक मत ले आना। तो यहाँ पे थ्री से नाइन तो जाएगा नहीं, कैरी ले लो, <clears throat> सॉरी बोरो ले लो, तो हो गया थर्टीन, थर्टीन में से नाइन जाएगा कितना बचेगा फोर। ठीक, तो ये जो लास्ट में फोर आया है ना, यही आपका यूनिट डिजिट हो जाएगा। यूनिट डिजिट क्या हो जाएगा आपका फोर। ठीक, ठीक है, इस तरीके से आपको करना है। <clears throat> जो भी आपको वैल्यू दी गई है आप उनका आखिरी डिजिट देख लो कि वो किस रूल पे लाई कर रहा है और उस बेसिस पे उस रूल को वहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दो। ये देखने में अभी क्योंकि मैं आपको समझा रही हूँ इसलिए ऐसा लग रहा है कि बड़ा है, लेकिन जब आप करोगे स्पीड के साथ तो ये कुछ भी टाइम टेकिंग नहीं होगा। ठीक है, इसके बाद देखिए अगर क्वेश्चन इस तरीके का है कि यहाँ पे कोई भी पावर आपको नहीं दी गई है, है ना, और फिर बोल रहे हैं कि इसका इकाई का अंक फाइंड आउट करो, तो क्या करोगे? इकाई का अंक फाइंड आउट करना है तो इकाई के अंक से मतलब है, पूरे नंबर से मतलब नहीं है, है ना। तो हम इसमें से इकाई का अंक फोर, इसमें से इकाई का अंक एट, इसमें से इकाई का अंक सेवन और इसमें से इकाई का अंक थ्री ले लेंगे। अब हम देख रहे हैं कि सबके बीच ना मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, ठीक, तो सबके बीच मल्टीप्लिकेशन कर दो। एट फोर ज़ा होता है थर्टी टू, तो थर्टी टू के ना थ्री से मतलब नहीं है, टू से मतलब है, क्योंकि टू उसका इकाई का अंक है। ऐसे ही सेवन थ्री ज़ा होता है क्या ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन के भी टू से मतलब नहीं है, किससे मतलब है, वन से मतलब है। और बीच में हमारा इंटू तो चले ही आ रहा है, है ना, तो टू इंटू वन क्या हो जाएगा, टू, ठीक है। तो ये जो टू है ये आपका क्या हो जाएगा, यूनिट डिजिट, ठीक है। और इस इक्वेशन में भी हमें क्या फाइंड आउट करना था, यूनिट डिजिट। तो जब भी आपको यूनिट डिजिट से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, आपको पूरा पूरा सॉल्व नहीं करना है, आपको यूनिट डिजिट से मतलब है, तो आप यूनिट डिजिट करेंगे। अब जस्ट बिकॉज यहाँ पे कोई भी पार नहीं थी इसलिए वो सब रूल यहाँ पे इम्प्लीमेंट नहीं हुए, हमने सिर्फ इकाई के अंक को लेके यहाँ पे सॉल्व कर लिया, ठीक है। देखिए अब कुछ क्वेश्चन, दो क्वेश्चन मैंने आपके लिए रखे हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में इसको सॉल्व करके बताएंगे कि इनका आंसर क्या आएगा, ठीक है। इसमें भी आपको सिर्फ यूनिट डिजिट ही फाइंड आउट करनी है और कुछ नहीं करना, ठीक। तो आज की इस क्लास को हम यही एंड करेंगे। ये यूनिट डिजिट वाला कॉन्सेप्ट आई होप आप सभी को समझ में आया होगा। इसमें सिर्फ इतनी ही चीज़ें आपको ध्यान रखनी और कुछ भी ध्यान नहीं रखना, फिर चाहे कितनी भी बड़ी इक्वेशन क्यों ना हो आप उसको वहाँ पे ईजिली सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.